Hello students, welcome back to math classes. और आज हम एक्सरसाइज 3.11 को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, जहाँ क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है अपना tan A minus B by two upon tan A plus B by two is equals to A minus B upon A plus B. Left hand side से तो यहाँ राइट बनाना काफ़ी मुश्किल है, राइट हैंड साइड को ही हमें फॉलो करना पड़ेगा। और राइट हैंड साइड में भी तो स्मॉल ए और स्मॉल बी है भाई, इनकी वैल्यू तो साइन फॉर्मूले से मिलेगी हमें, और साइन फॉर्मूले से ए इक्वल होता है किसके, के साइन ए के माइनस में के साइन बी हो गया बी, ऐसे ही अपॉन में हो गया के साइन ए प्लस में के साइन बी, तो के तो कॉमन आके डिवाइड हो गया, तो आपके पास क्या रहा sine A minus sine B upon sine A plus sine B. अब केवल और केवल रोल है तो सी डी फॉर्मूले यूज होंगे भाई, और सी डी फॉर्मूले में sine C minus sine D लग जाएगा न्यूमरेटर में, तो जो किसके इक्वल होता है two cos C plus D by two into sine C minus D by two. क्यों भाई, ऐसे ही आपके पास यहाँ पे बनेगा sine A plus sine B है तो sine C plus sine D, two sine C plus D by two और इनटू में क्या आ गया हमारे पास भाई cos C minus D by two, two से तो टू डिवाइड हो गया, क्लियर है। और यहाँ से क्या बना आपका cos A plus B by two upon sine A plus B by two, cos upon sine, अरे एंगल सेम है, एंगल सेम है तो क्या हो गया ये cot A plus B by two हो गया, और इनटू में sine upon cos angle same है तो क्या बन गया tan A minus B by two आ गया। हम लेफ्ट हैंड साइड देख रहे हैं तो फ़र्क क्या है भाई, लेफ्ट हैंड साइड में इतना ही तो है, tan A minus B by two numerator में अपॉन में tan A plus B by, तो cot A plus B by two को क्या लिख सकते हैं one upon tan, it means क्या बन गया tan A minus B by two और अपॉन में आ गया हमारे पास tan A plus B by two, जो कि आपका लेफ्ट हैंड साइड के इक्वल प्रूव हो गया। ये बेटे आप लोग कर लोगे अपना क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास। सिक्स्थ क्वेश्चन में ये कह रहा है भाई हमसे A sine B minus C, A sine B minus C plus B sine C minus A plus C sine A minus B is equals to zero. Zero के इक्वल प्रूव करवा रहा है, तो ज़ीरो के इक्वल प्रूव करवा रहा है, तो यहाँ से हम लोग क्या कर लेंगे, इसके अंदर आप ध्यान दे सकते हो। सबसे पहले तो लेफ्ट हैंड साइड लेंगे हम। लेफ्ट हैंड साइड लेने के बाद ए बी सी की वैल्यू पुट कर दो। अब ए बी सी कहाँ से आना है, साइन फॉर्मूले से भाई। क्या होता है, K sine A into sine B minus C plus B किसके इक्वल होता है, K sine B into sine C minus A plus C किसके इक्वल होता है, K sine C into sine A minus B. अब देखिए सभी टर्म से के तो कॉमन आ गया। अब क्या आ गया, के तो कॉमन आ गया। अब ये एंगल देखो बी माइनस सी है भाई, तो क्लियर है कि यहाँ बी प्लस सी की फॉर्म में अगर आए तो ही कोई फ़ायदा है हमें, क्यों भाई। तो ऐसा कब हो सकता है, अभी तो हमने किया भी था कि आपके पास ट्रायंगल के अंदर कि A plus B plus C है वो 180 के इक्वल है। आपको अगर ए चाहिए तो चाहे साइन बी प्लस सी को उधर भेज दो, और चाहे आप बी प्लस सी को यहाँ रख लो, 180 माइनस ए उधर लिख दो, साइन अप्लाई कर दो, sine B plus C is equals to sine 180 minus A sine A बन जाएगा। तो क्या मिला यहाँ से सीखने को कि साइन ए है तो उधर बी प्लस सी है साइन के साथ, बी है तो ए प्लस सी मिलेगा, सी है तो ए प्लस ए बी मिलेगा भाई। तो यहाँ से अब रख दो साइन ए को हम क्या रख सकते हैं, sine B plus C into sine B minus C. ऐसे ही के तो कॉमन ले लिया, साइन बी को क्या लिख सकते हो, साइन ए प्लस सी या सी प्लस ए लिख दो into sine C minus A है। के तो कॉमन ले लिया, साइन सी को क्या लिख सकते हैं, sine A plus B into sine A minus B. तो फर्स्ट तो ये चेंज करना है आपको भाई। ये करने के बाद आपके पास यहाँ पे अगर मैं इसकी बात करूँ कि sine square B plus C into sine B ना sine B plus C into sine B minus C, तो ध्यान करो वही टू इम्पोर्टेंट रिजल्ट्स आए थे 3.6 में हमारे पास, उन्हीं के अकॉर्डिंग अपना ये रिजल्ट किसके इक्वल बन जाएगा, sine square B minus sine square C हो जाएगा। Sine B plus C into sine B minus C का जो हमारा रिजल्ट है वो किसके इक्वल आ जाएगा, साइन स्क्वायर बी माइनस में साइन स्क्वायर सी बन गया। ऐसे ही अब नेक्स्ट रिजल्ट क्लियर हो गया होगा, sine square C minus sine square A बन जाएगा भाई हमारे पास। और ऐसे ही यहाँ से क्या बनेगा, plus sine square A minus sine square B आ जाएगा।
और ऐसा कर लेते हैं तो साइन स्क्वायर बी कैंसिल हो गया, इधर साइन स्क्वायर ए कैंसिल हो गया, साइन स्क्वायर सी कैंसिल हो गया, तो के इंटू में जीरो आ गया, के इंटू जीरो है तो जीरो हो गया, जो कि राइट हैंड साइड के इक्वल है। अब तक मोस्टली क्वेश्चन में स्मॉल ए बी सी के प्लेस पे हमें क्या यूज़ करनी पड़ी है, के साइन ए, के साइन बी, के साइन सी, और उसके बाद आगे हम लोग इनको सोल्व कर रहे हैं। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन नंबर सेवन है भाई। सेवन में कह रहा है ए स्क्वेयर अपॉन में sine A into sine B minus C plus B square upon में साइन बी इंटू में sine C minus A plus C square upon में साइन सी और इंटू में क्या है भाई, साइन ए माइनस बी। ये भी जीरो के इक्वल प्रूव करवा रहा है। सिक्स्थ में और इसमें कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है। आप लेफ्ट हैंड साइड लेके यहाँ भी ए बी सी की वैल्यू पुट करनी है भाई। तो ए स्क्वायर है तो क्या हो गया, के स्क्वायर साइन स्क्वायर ए बन गया, अपॉन में साइन ए है और इंटू में साइन बी माइनस सी है। बी स्क्वायर है तो के स्क्वायर साइन स्क्वायर बी बन गया, अपॉन में साइन बी है हमारे पास और इंटू में साइन सी माइनस ए है। ऐसे ही सी स्क्वायर है तो के स्क्वायर साइन स्क्वायर सी बन गया, अपॉन में साइन सी है हमारे पास, इंटू में साइन ए माइनस बी है। क्या हुआ बेटे, यहाँ से के स्क्वायर तो इस कंप्लीट से कॉमन आ गया। फर्स्ट वाले में देखो साइन ए से वन पावर लेस होगी, साइन बी से वन पावर लेस होगी, साइन सी से वन पावर लेस होगी। अब हम लोग लिखते हैं तो क्या बना ये, साइन ए इंटू में साइन बी माइनस सी हो गया। नेक्स्ट क्या बना, साइन बी इंटू में साइन सी माइनस ए हो गया। नेक्स्ट क्या बना, साइन सी इंटू में साइन ए माइनस बी हो गया। अब इसमें और सिक्स्थ क्वेश्चन में कोई फ़र्क है क्या? उसमें के कॉमन है यहाँ पे बाहर, इसमें बाहर क्या कॉमन है, के स्क्वायर है, इतना ही फ़र्क है भाई। तो आगे क्या कर लोगे आप, सेम एज सिक्स्थ क्वेश्चन भाई। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एट लेता हूँ मैं। एट्थ जो क्वेश्चन कह रहा है इन ट्रायंगल ए बी सी, क्या कह रहा है भाई, इन ट्रायंगल ए बी सी। अब तक जो आप सेवन तक कर रहे थे उनकी कहानी भी यही थी, उनके अंदर भी यही बात थी, उनमें कॉमन लिखा हुआ था इन ट्रायंगल ए बी सी, यहाँ अलग अलग करके ये कह रहा है इन ट्रायंगल ए बी सी। अच्छा जी, क्या गिवन है, if sine square A is equals to sine square B plus sine square C, given है भाई आपके पास ही। Prove that triangle is right angled at A. क्या कह रहा है, prove that triangle is right angled at A A. तो करना क्या है आपको, साइन फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या था भाई, साइन फॉर्मूला ए अपॉन में sine A is equals to B upon sine B.
Is equals to C upon sine C. इसको किसके इक्वल ले लिया था? के के इक्वल। के के इक्वल रखने से A is equals to K sine A, B is equals to K sine B और भाई C is equals to K sine C बना था कि नहीं? तो यहाँ से मैं साइन ए लूँ तो क्या बनेगा? A upon K is equals to sine A हो जाएगा, B upon K is equals to sine B हो जाएगा और सी अपॉन में K is equals to sine C हो जाएगा। बोलिए क्लियर है या नहीं? तो रख दो इसमें sine A sine B sine C की वैल्यू। साइन ए की वैल्यू रखोगे तो A square upon K square आ जाएगा, साइन बी की वैल्यू रखोगे तो B square upon K square आ जाएगा, साइन सी की वैल्यू रखोगे तो सी स्क्वेयर अपॉन में के स्क्वेयर आ जाएगा। के स्क्वेयर है वो क्या हो गया आपका? डिवाइड हो जाएगा। क्या बचा है यहाँ पे? A square is equals to B square plus में सी स्क्वेयर हो गया। अब ए बी सी क्या है ट्रायंगल के अंदर? ये ए बी सी ट्रायंगल है तो ए के अपोजिट साइड ए है, बी की बी है और सी की क्या है? सी है। अब किसी भी ट्रायंगल में टू साइड के स्क्वेयर का सम अगर थर्ड साइड के स्क्वेयर के इक्वल आ जाए तो आप क्या कह सकते हो? By converse, by converse of Pythagoras, converse of Pythagoras theorem की हेल्प से क्या बनेगा? Triangle A B C is a right angled triangle at A. A क्यों लिख दिया मैंने, इस पे बात कर सकते हो आप। ए स्क्वेयर, ए स्क्वेयर का मतलब बी सी स्क्वेयर, जो लार्जेस्ट साइड होती है वो हाइपोटेन्यूज तो है, उसी का ही तो अपोजिट एंगल है। तो यहाँ से आपके पास ये क्या बन गई, right angle at A, A आ गया है। ये था अपने पास क्वेश्चन नंबर एट। नेक्स्ट आगे, आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर नाइन है अपने पास। नाइन्थ क्वेश्चन में कह रहा है B C cos A plus C A cos B plus A B cos C equals to prove करवा रहा है वन अपॉन में two A square plus B square plus C square के बाद। आप लोग लेफ्ट हैंड साइड लीजिए यहाँ से, और लेफ्ट हैंड साइड के अंदर आपको करना क्या है मैं बता दूं, केवल और केवल cos A cos B cos C की वैल्यू पुट करनी है। ये फॉर्मूला किसके इक्वल है बस वो पुट करना है आपको, बाकी आपका रिजल्ट अपने आप आ जाएगा। क्या है भाई, B C into cos A, cos A का फॉर्मूला क्या था, देखो ए है तो माइनस का ए स्क्वेयर, तो B square plus C square minus A square upon में टू बी सी प्लस वाले भाई, प्लस सी ए को एज इट इज़ रखिए, कोस बी को क्या लगा दोगे, बी माइनस का आएगा भाई, बी माइनस का आएगा तो A square plus C square minus का बी स्क्वेयर होना है, अपॉन में टू ए सी या टू सी ए लिख दो भाई।
प्लस में ए बी इंटू में कोस सी, तो सी तो माइनस का आना है, A square plus B square minus C square upon में टू ए बी आ गया। क्या कर देंगे हम लोग, बी सी से B C divide, C A से सी ए डिवाइड, ए बी से ए बी डिवाइड। इस कंप्लीट से बाहर क्या आ रहा है, वन अपॉन टू ले लेंगे भाई। तो फर्स्ट टर्म में क्या है, B square plus C square minus A square. Second term में क्या है, A square plus C square minus B square. और बेटे प्लस में थर्ड टर्म में क्या है, A square plus B square minus C square. तो देखिए एक ए स्क्वेयर भी कैंसिल हो गया भाई, एक बी स्क्वेयर भी कैंसिल हो गया और एक सी स्क्वेयर भी कैंसिल हो गया। रहा क्या अपने पास अंदर, अंदर थ्री टर्म है भाई, सी स्क्वेयर है, ए स्क्वेयर है, बी स्क्वेयर है। तो क्या लिख दूँ मैं इसको, A square plus B square plus C square is equals to R H S. Formula याद होना चाहिए और क्वेश्चन का हिंट पता होना चाहिए कि हमें करना क्या है, क्या गिवन है और जो करना है उसका कहाँ से हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं। इन सब बातों का बारीकी से हमें ध्यान होना चाहिए भाई, तभी इजीली हम लोग काम कर सकते हैं। नेक्स्ट अपने पास आता है क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, और टेंथ क्वेश्चन में यहाँ पे आप देख सकते हो टेन ए अपॉन में tan B is equals to C square plus A square minus B square upon में है भाई B square plus C square minus A square. ये प्रूव करवा रहा है। देखिए राइट हैंड साइड पे डायरेक्ट कोई फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते हैं। क्या नहीं कर सकते भाई, डायरेक्ट कोई फॉर्मूला नहीं लगा सकते। लेफ्ट हैंड साइड में एक ऑप्शन है, या तो हम लोग क्या कर दें, इसको टेन है उसको साइन और कोस में कन्वर्ट कर दो भाई। किसमें कन्वर्ट कर दो, साइन और कोस में। तो लेफ्ट हैंड साइड लेना पसंद करेंगे हम, यहाँ पे हो जाएगा राइट से भी वैसे। तो साइन ए है तो इसको क्या लिख सकते, ना टेन ए तो क्या लिख सकते हो, साइन ए अपॉन में कोस ए। टेन बी को भाई साइन बी अपॉन में कोस बी, तो क्या बन गया यहाँ से, साइन ए अपॉन में कोस ए और इंटू में आ गया कोस बी अपॉन में साइन बी। अब केवल और केवल इन चारों की वैल्यू रखनी है बस, और कुछ नहीं करना आपको। साइन ए अभी हमने पीछे क्वेश्चन नंबर एट में यूज़ किया था कि साइन ए है वो किसके इक्वल होता है, ए अपॉन के के इक्वल होता है। तो ये तो हो गया ए अपॉन में के upon cos A. Cos A का फॉर्मूला क्या है भाई, अभी यूज़ किया था, B square plus C square minus का ए स्क्वेयर और अपॉन में आ जाएगा two B C into cos B. Cos B का formula C square plus A square minus का बी स्क्वेयर आएगा भाई, बी है अपॉन में टू सी ए, और साइन बी का फॉर्मूला बी अपॉन में के आ गया। तो देखिए इन टर्म्स को सही एडजस्ट कीजिए। ए अपॉन में के रेसिप्रोकल लोगे तो टू बी सी अपॉन में B square plus C square minus A square हो गया। इनटू में ही है C square plus A square minus B square और अपॉन में है टू सी ए। रेसिप्रोकल लोगे तो के ऊपर चला गया और बी नीचे आ गया। ये लिखना सीख गए या ये लिख गए तो आप इस क्वेश्चन में कंप्लीट हो, आप इससे पार निकल चुके हो। क्या के से के डिवाइड हो गया भाई, क्लियर है। टू से टू डिवाइड हो गया, सी से सी डिवाइड हो गया भाई, इस बी से ये बी डिवाइड हो गया और यहाँ इस ए से ये ए डिवाइड हो गया। बचा क्या अपने पास यहाँ पे C square plus A square minus B square upon B square plus C square minus A square. और अगर हम लोग चेक करें तो it is equals to right hand side. ये हमें क्वेश्चन नंबर टेन है, इसको कंप्लीट करना है। नेक्स्ट अपने पास आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन जो क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि prove that B square minus C square upon में A square into sine two A plus में है भाई हमारे पास C square minus A square upon B square into sine two B A square minus B square upon C square into sine two C is equals to zero. Zero के इक्वल हमें प्रूव करना है भाई इसको। अब ऐसा करने के लिए यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, आप लोग ध्यान दे सकते हो इसमें कि हमारे पास साइन टू ए है, क्या भाई sine two A, sine two A है, उसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा भाई, और तो कोई ऑप्शन नहीं है। इनको एज it is रख लो, लेफ्ट हैंड साइड लेके इनको एज it is रख लो, B square minus C square upon A square को। साइन टू ए है, इसको क्या लिख दो, two sine A into cos A. ऐसे ही इसको क्या लिख दोगे, C square minus A square upon B square को as it is sine two B, two sine B into cos B बन गया है। ऐसे ही नेक्स्ट टर्म में कर दो, A square minus B square upon C square, sine two C को टू साइन सी इंटू में कोस सी लिख देंगे। आप इस कंप्लीट से लेना चाहो तो टू को बाहर ले लो, टू के अंदर कोई ज़रूरत नहीं है। टू को बाहर लेने के बाद ये आपका B square minus C square upon A square as it is into sine A, sine A को पुट कर दिया ए अपॉन में के, क्यों भाई? A is equals to K sine A होता है तो साइन ए अपॉन के हो गया। कोस ए फॉर्मूला रख दो, B square plus C square minus A square upon में टू बी सी प्लस में भाई next term as it is C square minus A square upon B square, two common ले चुके हैं, साइन बी को क्या रख दोगे, बी अपॉन के, और कोस बी का formula C square plus A square minus B square upon में टू सी ए प्लस में A square minus B square upon C square as it is, into में आ गया सी अपॉन में के, और इंटू कोस सी का formula A square plus B square minus C square upon में टू ए बी। थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी भाई, थोड़ा सा कष्ट करेंगे तो उतनी हमें सुविधा मिलेगी, नहीं करेंगे लापरवाही करेंगे तो भाई उतनी लापरवाही बढ़ेगी। अब ऐसा करने के बाद ध्यान से देखिए इन टर्म्स की तरफ आप, एक तो इस कंप्लीट से आप वन अपॉन के को कॉमन ले लो, टू तो ऑलरेडी कॉमन था ही, हमने के और कॉमन ले लिया, इस ए से वन पावर लेस हो गई, न्यूमरेटर क्या बचा, B square minus C square into B square plus C square minus A square. Upon की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप ध्यान दे सकते हो क्या रह गया भाई, two A B C, two A B C. ऐसे ही इसमें बी की वन पावर लेस हो गई तो न्यूमरेटर में तो C square minus A square हो गया into C square plus A square minus B square हो गया, अपॉन में टू ए बी सी आ गया। ऐसे ही इसमें सी से वन पावर लेस हो गई तो ये बन गया आपका ए स्क्वेयर माइनस में B square into A square plus B square minus C square और अपॉन में टू ए बी सी। तो टू ए बी सी को तो बाहर निकाल लोगे, अंदर इन टर्म्स को सोल्व करोगे और सोल्व करोगे तो आपके पास यहाँ से जो रिजल्ट बनेगा भाई वो क्या बनेगा, जीरो के इक्वल आएगा। क्या करना है आपको, वन अपॉन में ए बी सी तो कॉमन ले लोगे और उसके बाद इनको एक्सपेंड करना पड़ेगा भाई। क्या करना पड़ेगा, एक्सपेंड, और एक्सपेंड कर दोगे तो it is equal to zero आएगा। ये थोड़ी सी मेहनत आपको करनी है बेटा। नेक्स्ट पे ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा। ट्वेल्थ क्वेश्चन कह रहा है बी स्क्वेयर इंटू में sine two C, sine two C plus C square into में sine two B is equals to two B C into में sine A, two B C into में साइन ए, ये प्रूव करवा रहा है। तो आप यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड लोगे और लेफ्ट हैंड साइड में आप क्या करोगे, सबसे पहला आपका काम है sine two C sine two B का फॉर्मूला अप्लाई कर दो भाई।
तो बी स्क्वेयर इंटू में two sine C into cos C plus C square into में क्या हो जाएगा, टू साइन बी इंटू में कोस बी हो गया भाई। ये करने के बाद हमारे पास यहाँ पे हम क्या कर देंगे, कोस वाला जो फॉर्मूला है वो पुट नहीं करना। अब की बार एक सुविधा और मिल गई, हमें केवल साइन सी को पुट करना है। तो two B square into sine C, C upon में क्या हो जाएगा भाई, इंटू में कोस सी की वैल्यू नहीं रखनी भाई, टू सी स्क्वेयर इंटू में साइन बी की वैल्यू रखनी है बस, बी अपॉन के इंटू में कोस बी आ गया। ऐसा कर सकते हैं भैया। ये करने के बाद अगर हम लोग यहाँ से ध्यान दें तो हमारे पास न्यूमरेटर में क्या कॉमन आ रहा है भाई, टू कॉमन आ रहा है, बी सी, बी सी की वन वन पावर कॉमन आ रही है, टू बी सी अपॉन में के कॉमन आ रहा है, तो अंदर क्या रहा अभी हमारे पास, बी को सी प्लस में भाई सी कोस बी। अब अगर फॉर्मूले आपने रीड किए हों तो कोई ख़ास प्रॉब्लम आने वाली नहीं है यहाँ पे। ये आपके पास किसका फॉर्मूला बन रहा है, जो प्रोजेक्शन फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंग ये आपका ए के इक्वल है भाई, तो इंटू में क्या आ गया, ए आ गया। आपकी जो राइट हैंड साइड अगर उस पर मैं ध्यान दूँ तो टू बी सी तो चाहिए चाहिए, इंटू में साइन ए चाहिए भाई। अब साइन ए किसके इक्वल होता है, ए अपॉन में के के भाई, तो आप क्या कर दोगे यहाँ से two B C into A upon K लिख देंगे हम इसको, डिवाइड में के तो है ही, और ए अपॉन के किसके इक्वल होता है, साइन ए के, तो ये बन गया टू बी सी इंटू में साइन ए, जो कि राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में प्रोजेक्शन फॉर्मूला यूज हो गया भाई। ऐसा ही हम लोग आगे थर्टीन और फोर्टीन में कर लेंगे। नेक्स्ट अपने पास है भाई क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन में कह रहा है ए इंटू में cos B plus cos C is equals to two into में B plus C into sine square A by two, ये प्रूव करना है भैया। तो यहाँ से अपने पास देखिए क्या बन रहा है, लेफ्ट हैंड साइड अगर मैं यहाँ से ले लूँ तो लेफ्ट हैंड साइड के अकॉर्डिंग अपने पास क्या बनेगा भाई, हम तो ये आपका थर्टीन क्वेश्चन है और इसके लिए अच्छा रहेगा कि आप लेफ्ट और राइट दोनों को एक साथ ले लो। A cos B plus A cos C Is equals to two B plus C into में टू को चाहे इसके साथ एडजस्ट कर दो भाई, यहाँ के बजाय यहाँ लिख दो two sine square A by two. आपको ध्यान होगा वन माइनस कोस ए है वो two sine square A by two होता है, तो two sine square A by two को मैं one minus cos A put कर सकता हूँ। तो यहाँ पे क्या कर दूँगा, ए कोस बी प्लस में A cos C is equals to B plus C into में वन माइनस में कोस ए पुट कर दिया। लेफ्ट हैंड साइड को एज इट इज़ रखते हुए ए कोस बी प्लस में A cos C is equals to multiply करूँ तो बी प्लस सी हो गया वन से, और माइनस का बी कोस ए बन गया और माइनस का सी कोस ए बन गया भाई। क्लियर है? बी प्लस सी को यहाँ रहने दो, इन दोनों को लेफ्ट में ले आओ। तो लेफ्ट में ले आओगे तो A cos B plus B cos A, इस टर्म को लिखा है मैंने यहाँ, प्लस ए कोस सी और plus C cos A is equals to B plus C. तो इसको और इस टर्म को कंबाइन कर दिया और इसको इसको कर दिया। तो प्रोजेक्शन फॉर्मूला अगर आपको याद हो तो ए कोस बी प्लस में क्या होता है भाई, ए कोस बी और प्लस में ए कोस नहीं बी कोस ए, तो ये आपका इक्वल हो गया किसके, सी के, और प्लस में ये हो गया बी के is equals to B plus C है। तो आप कह सकते हो विच इज़ ए ट्रू। अगर ये ट्रू हो गया तो हमने प्रूव कर दिया। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन नंबर फोर्टीन लेते हैं, और फोर्टीन वाले के अंदर ये कह रहा है two B cos square C by two plus C cos square B by two is equals to A plus B plus C. किसके इक्वल प्रूव करवा रहा है, A plus B plus C के इक्वल प्रूव करवा रहा है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, आप क्या करोगे, टू लेफ्ट हैंड साइड लेके टू से अंदर मल्टीप्लाई कर दोगे, B into two cos square C by two, C into two cos square B by two. ऐसा मैं क्यों लिख रहा हूँ, आपको याद होगा कि वन माइनस में नहीं वन प्लस में कोस टू ए है वो टू कोस स्क्वेयर ए के इक्वल होता है भाई। यहाँ ए है तो यहाँ डबल हो जाएगा, यहाँ ए सी बाई टू है तो यहाँ डबल हो जाएगा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ बी इंटू में वन प्लस कोस सी और प्लस में सी इंटू में इसको वन प्लस में कोस बी लिख सकता हूँ भाई। बोलो क्लियर है या नहीं? क्या हुआ, बी से अंदर मल्टीप्लाई कर दो, B plus B cos C plus C plus C cos B बन गया।
तो बी प्लस सी को एज इट इज़ रख के और B cos C plus C cos C को इकट्ठा कर दो आप। और अगर ऑब्जर्व करोगे तो प्रोजेक्शन फॉर्मूला है ए के इक्वल होता है B plus C plus A it is equals to A plus B plus C and left hand side is equals to और राइट हैंड साइड। ये हमें प्रूव करना था भाई। ये आपका फोर्टीन क्वेश्चन है। ट्रिग्नोमेट्री की एक्सरसाइज है वो कंप्लीट हो गई। मिसलेनियस वगैरह है, जितने भी और एक्स्ट्रा क्वेश्चन है उन सबको आप लोग सॉल्व करके देखो। कहीं भी कोई डाउट होता है तो मेरे पास सेंड करो। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर फोर है वो अपना स्टार्ट कर देंगे।